आज हम आपको बताएंगे कि जोतिश घर बैटे कैसे सीखा जाता है ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं इसमें एक से लेकर बारां तक गिंती लिखी हुई है इनको जोतिश में कुंडली में भाव कहते हैं हर एक भाव का अपना एक significance होता है अपना एक वो होता है importance होता है आज ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम सीधा काम की बात करते हैं ये होता है पहला भाव जिससे लगन भाव कहते हैं इससे लेक्ति की शरीरिक शमता उसका विकास देखा जाता है बेसिकली उसकी personality उसकी beauty सबी चीज़ें इससे आती हैं ये दूसरा भाव होता है जिसमें दो नमबर लिखा हुए इससे हम wealth और family के बारे में ज़्यादा देखते हैं speech का भी यही घर है वानी का यही घर है तीसरा घर होता है बंदू भांदों का मित्रों का चोथा घर होता है माता का वहिकल्स का सुख का मानसिक शांती का प्रोपर्टी का पांचवा घर होता है बुद्धी का पूर्व पुन्य का पिछले जनम के किये हुए कर्मों से जो आप साथ में लाएं हैं पुन्य उनका छटा घर होता है शत्रूं का रोग का कोट के चैरी का प्रोब्लम्स और दुश्मनी का सात्वा घर होता है मेरिज लाइफ पतनी का डेली आमदनी का वी इसी से आंकलन किया जाता है और आठवा घर जो ये है ये आयू का घर माना जाता है अचानक होने वाली हैपनिंग्स इस घर से देखी जाती हैं नोवा घर होता है भागे का इश्वर ये लगन इंसान की इश्वर की तरफ जुकाव कितना है वो भी देखा जाता है पतनी के छोटे भाई बहनों का भी यही घर होता है यहां पर दस नंबर लिखा है यह दस्वा भाव हो गया इंसान के कैरियर का भाव है इज्जत मान का भाव है यह सबसे इंपोर्टेंट भाव आज के युग में माना गया है ग्यार्वा भाव होता है लाव का भाव है लाव सबी तरह के लाव आईउ का भी लाव ले सकते हैं धन का भी लाव ले सकते हैं स्वस्थे लाव भी इससे देखा जा सकता है बार्वा भाव होता है लोस का व्यपार में लोस हो सकता है फाइनांशल लोस हो सकता है आईउ का लोस हो सकता है सबी तरह के लोसिस इससे देखे जाते हैं यह जेल का भाव भी होता है यह सप्रिचुलिटी का भाव भी होता है यह बैड़ प्लेयर्स का भाव भी होता है इससे देखे जाते हैं यह बैड़ा बताया है आपको कि यह 12 घर है इनका क्या मतलब होता है जोतिश में शुरू में आपको यही देखना होता है कि इन में जो इस्टार्स बैठे हैं वो क्या काम करते हैं जैसे में